आज हम आप लोग को बताते हैं कि हमारा भारत में विश्व दर्बार में जो जो आवर मिलता है वो जो काटेगरी विश्व दर्बार में जो आवर है जो प्राइजेस है जो अनर है भारत का उस काटेगरी में क्या-क्या रैंकिंज है एकड़ेमी आवर्ड नोमिनेशन्स फरेंड में भारत का पोजिशन 33 है यह बहुत जरूरी है विश्वदर्मार में जो प्राइज मिलता है उसमें भारत का रैंकिंग में बोलता हूँ नेक्स्ट है नोबेल प्राइजेस यह भारत का पोजिशन अभी डिटेल बता नहीं सकते हैं लेकिन नाइन नोबेल प्राइजेस इन इंडिया सोफार यह आप लोग को पता होनी चाहिए देन टुरिंग आवड में भारत का पोजिशन सिख्स्त है इसकी सोर्स जो है आसोशेशन फॉर कम्पीटिंग मेशिनेरीज अन्ड लास्ट जो वर्ल्ड सिनेरीव में जो होता है वर्ल्ड हरिटेज साइट्स इसमें भारत का पोजिशन शिरिप एक नमबर इसलिए हमारा टूरिजिम बढ़ावा बहुत हाई है बहुत लोग को पता नहीं होगा हमारा ITDC, स्टेट, टूरिजिम कितनी स्टेंदिनिंग है हम सारा विश्वदरवार में भारते के रिपब्लिक कंट्री होने के बाबजुद भी एक नमबर स्टान ग्रहन करता है वर्ल हेरिटेज साइट में हमारा धरवरो इतना सुंदर बातावरोन सुंदर जमी भरा हुआ है साथ आप लोग को कितना पता होगा नहीं होगा आए हमारा एंवर्मेंट्र के बार में भी उसी के साथ में बताना चाहूँगा अब आज की दोर में ग्लोबल वर्मिंग जिस प्रकर चल रहा है Climate Changes में Performance Index में 2020 में जो हुई थी उसी में भारत का पोजिशन 10th पोजिशन था वर्ल्ड सिनारियों में Environmental Performance Index में 177 है Environmental Democracy Index में भारत की पोजिशन 20 है Air Quality Average में PM में 2.5 Concentration में भारत का रेंकिंग सारा विश्व दरबार में 84 स्तान है Fresh Water उदरल में भारत का पोजिशन एक नमबर एक नमबर Fresh Water में एक नमबर And Irrigational Land Area में 2 नमबर सारा विश्व में And Global Climate Risk Index में भारत 7th पोजिशन में है आये आप लोग को ये महत जान करी कही ना कही प्रतक्यांड परख रूप में मैं आसा रखता हूँ काम आएगा और मेरा नौलेज आपके पासे मेरी जो अध्यान में में आजे Research Scholar मुझे जो संग्यान में आया आप लोग को में साजा कर रहा हूँ Hope you will utilize it and enjoy it करा हूँ